Hello friends, welcome to Pradeep Tyagi classes. दोस्तों, आज हम एक नया सब्जेक्ट शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है Cost Accounting, और इसमें हम पढ़ेंगे फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है मटेरियल। और इस चैप्टर में न केवल हम इस चैप्टर के बेसिक कंसेप्ट को कवर करेंगे बट ऑल्सो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कवर करने जा रहे हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप इस Playlist की सभी वीडियोस को जरूर देखें और पूरा देखें। और अगर आपसे कोई video स्किप हो गई है तो इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी Playlist का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर के आप उस video को देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आइए अब बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं मटेरियल। बेटे पिछली क्लास में हमने शुरू किया था चैप्टर material costaccounting का। आज बेटे उसी चैप्टर को हम आगे बढ़ा रहे हैं, कुछ क्वेश्चन और करने जा रहे हैं आज हम। तो बेटे आज का पहला क्वेश्चन है, calculate annual usage from the following information if the company follows the following economic order quantity. एक कंपनी है बेटे जो economic order quantity को फॉलो करती है। अब हमें बेटे बताना है कि उसका एनुअल यूसेज क्या होगा। गिवन क्या है? गिवन है बेटे purchase price per unit of input दस रुपये, cost of placing an order thirty, carrying cost per unit per annum seven point five, total cost of carrying inventory and ordering per annum six hundred. चलिए बेटे करने जा रहे हैं हम इस क्वेश्चन को। जरा देखिए क्या क्या दे रखा है क्वेश्चन के अंदर। बेटे क्वेश्चन में पहली चीज परचेज प्राइस है जो कि दस रुपये है, cost of placing an order CP thirty rupees. अब दे रखे हैं बेटे carrying cost, carrying cost per unit per annum ये दे रखे हैं बेटे सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो बेटे कॉस्ट ऑफ होल्डिंग आपको परसेंटेज में दे रखी है, तो इस परसेंटेज की किसमें अप्लाई कर देंगे बेटे हम, प्राइस में। तो हमारी cost of holding per unit per annum आ जाएगी। तो बेटे प्राइस है दस रुपये और दस रुपये का साढ़े सात परसेंट, तो ये आ गया पॉइंट सेवन फाइव। इसके अलावा total carrying of inventory and ordering per annum ये दे रखे हैं बेटे कैरिंग और ऑर्डरिंग की टोटल कॉस्ट। तो ये है हमारी बेटे total carrying and ordering कॉस्ट कितनी है बेटे? ये है 600 पर एनम। अब बेटे हमें निकालना है आर, एनुअल रिक्वायरमेंट निकालना है, ठीक है बेटे। अब बेटे जरा समझिए मेरी बात को, इन्होंने क्या कहा है कि firm economic order quantity follow करती है। तो अगर बेटे economic order quantity follow की जाती है तो उसमें क्या होगा बेटे, economic order quantity अगर फॉलो की जा रही है तो ऑर्डरिंग और holding cost दोनों इक्वल होंगी। तो बेटे ऑर्डरिंग और holding cost, holding cost का दूसरा नाम carrying cost है, दोनों मिलाकर के 600 रुपए हैं और इसमें बेटे दोनों इक्वल है। तो इसका मतलब बेटे अगर दोनों इक्वल है, टोटल 600 है, तो दोनों इंडिविजुअली कितनी होंगी, ऑर्डरिंग कॉस्ट भी 300 होगी और carrying cost भी 300 होगी। ओके, तो देखिए बेटे at E O Q total carrying cost equal होती है किसके, टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट के। टोटल carrying cost इक्वल होगी टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट के। और बेटे टोटल है 600 रुपये, तो so total carrying cost, carrying cost कितनी होगी बेटे 300, और total ordering cost, total ordering cost होगी ये भी हमारी 300। अब बेटे हमें निकालना है आर। अब जरा समझिए बेटे, carrying cost का फॉर्मूला क्या होता है? carrying cost का फॉर्मूला होता है क्यू ओ, क्यू ओ बोलो, क्यू जीरो बोलो, एक ही बात है, upon two into C H. Carrying cost हमारी 300 है, ऑर्डर क्वांटिटी पता नहीं है, upon two into C H, C H है हमारा 0.75। तो देखिए बेटे इसकी 2 की इधर मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो 600 इक्वल टू 0.75 क्यू ओ। तो बेटे ऑर्डर की क्वांटिटी कितनी हो जाएगी भाई, क्यू जीरो कहिए क्यू ओ कहिए, कितना होगा भाई 600 डिवाइडेड बाई 0.75, तो ये आ गया 800। तो इससे हमें बेटे carrying cost मिल गई। अब हम क्या करेंगे, इससे आर निकाल सकते हैं इजीली। कैसे निकालेंगे बेटे जरा देखिए, हमारे पास ऑर्डरिंग कॉस्ट भी है, ऑर्डरिंग कॉस्ट होती है R upon Q zero into C P, ये है 300 ठीक है बेटे, आर पता नहीं है, क्यू जीरो अभी निकाल दिया हमने 800, सीपी हमारे पास था 30, बेटे 30 से 310 टाइम्स कट जाएगा तो 10 equal to R upon 800, तो आर इक्वल टू कितना आ गया बेटे 8000। तो इनकी आर है बेटे 8000 यूनिट्स। ठीक है बेटे, तो ये आ गया हमारा एनुअल रिक्वायरमेंट। एक बेटे बहुत छोटा सा क्वेश्चन हो रहा है, हालांकि इसे आप आसानी से कर लेंगे, बस मैं आपको थोड़ा हिंट दे रहा हूं। जरा देखिए बेटे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, economic order quantity दे रखी है क्वेश्चन के अंदर, इसमें economic order quantity दे रखी है, cost of placing an order दे रखा है, carrying cost per unit per annum दे रखा है, परचेज प्राइस पर यूनिट दे रखी है, और बेटे आपसे क्या कहता है, कैलकुलेट करिए एनुअल रिक्वायरमेंट ऑफ मटेरियल। तो देखो सब कुछ तो है आपके पास इसके अंदर, E O Q 1250 units, ठीक है बेटे, और क्या दे रखा है आपको, यहां पर सीपी दे रखा है 60, और क्या दे रखा है बेटे यहां पर, carrying cost per unit per annum C H 10% है, और इस परसेंटेज की किसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं प्राइस में, प्राइस दे रखा बारह रुपए, बारह रुपए का 10%, तो ये आ जाएगा बेटा 1.2। ठीक है, अब आपसे कहता है कि एनुअल रिक्वायरमेंट निकालिए, तो देखिए बेटे ईओक्यू का फॉर्मूला क्या होगा, under root two into R into C P upon C H. अब देखिए E O Q 1250, 2 into R हमें मिसिंग है, निकालना पड़ेगा, तो बेटे into C P upon C H one point two, बस सॉल्व कर लो तो आर निकाल सकते हैं। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं, ई ओ क्यू दे दिया आर मिसिंग है, ई ओ क्यू दे दिया सी पी मिसिंग है, ई ओ क्यू दे दिया सी एच मिसिंग है। फॉर्मूले में जो जो वैल्यू पता है उनको लिख दीजिए और बाकी का आपका अपने आप निकल करके आ जाएगा जो मिसिंग वैल्यू है। तो अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ आर आएगा, भाई मैं आंसर में से देख करके लिख रहा हूँ 15,625, आप इसको सॉल्व कर लेना। ठीक है बेटे, आइए एक और क्वेश्चन छोटा सा इसी तरह का। From the following information, next question है बेटे, from the following information calculate ordering cost per order यानी कि CP if the company follows the policy of economic order quantity. Annual usage 18,000 यानी कि आर दे दिया, purchase price per pound 1 rupee price दे दिया, carrying cost per unit per annum 0.5%, total cost of carrying inventory and ordering per annum. तो बेटे ये भी क्वेश्चन बिल्कुल वैसा ही है जैसा अभी हमने ये क्वेश्चन किया था। तो जरा देखो, मैं इसका भी आपको आइडिया दे रहा हूं कैसे करेंगे क्वेश्चन को।
भाई आर दे रखा है एटीन थाउजेंड पाउंड, बेटे एलबीएस पाउंड्स को बोलते हैं, प्राइस वन रुपी, और क्या दे रखा है carrying cost, carrying cost है हमारी point five percent per month per unit, तो एक रुपए का पॉइंट फाइव परसेंट, और बेटे बारह से मल्टीप्लाई कर, क्योंकि हमें चाहिए पर एनम। बारह की मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि हमें तो पर एनम चाहिए, इंटू ट्वेल्व। लो भाई ये आ गया पॉइंट जीरो सिक्स। ठीक है जी, और क्या दे रखा है बेटे, total carrying and ordering cost ये दे रखी है थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी, और ईओक्यू को बेटा ये फॉलो करते हैं। अब जब ईओक्यू को फॉलो करते हैं तो हमने पहले क्वेश्चन में क्या कहा बेटा, ईओक्यू पर टोटल carrying cost किसके बराबर होती है, टोटल ऑर्डरिंग कॉस्ट के बराबर होती है। ठीक है बेटे, मैं यहाँ डायरेक्ट लिख रहा हूं बेटे, आप इस स्टेटमेंट को लिखेंगे यहाँ पर भाई दोनों कॉस्ट बराबर है, टोटल कॉस्ट थ्री सिक्सटी है, तो बताओ carrying cost कितनी आ जाएगी हमारी, carrying cost थ्री सिक्सटी का हाफ यानी कि वन एटी, और ऑर्डरिंग कॉस्ट ये भी बेटे वन एटी। ठीक है बेटे, अब देखिए जरा बेटे carrying cost, carrying cost कैसे निकालते हैं, carrying cost का फॉर्मूला होता है Q zero upon two into C H, ये तो फॉर्मूला में बनाना भी आता है, आधा माल स्टॉक में रहता है, बोलो बेटे, और पर यूनिट holding cost की मल्टीप्लाई कर देते हैं, carrying cost वन एटी है, क्यू जीरो हमें पता नहीं है, निकालना है, सी एच, सी एच है पॉइंट जीरो सिक्स, तो बेटे three sixty equal to point zero six Q zero, तो बेटे क्यू जीरो कितना आ गया three sixty upon point zero six, तो भाई थ्री सिक्सटी को डिवाइड कर दो पॉइंट जीरो सिक्स से, तो ये आएगा सिक्स थाउजेंड। ये हमारी आगे बेटे ऑर्डर देने की क्वांटिटी। बस अब हमारा काम खत्म होने वाला है। कॉस्ट ऑफ ऑर्डरिंग हमारे पास ऑलरेडी है, तो बेटे इसका फॉर्मूला होता है कॉस्ट ऑफ ऑर्डरिंग का R upon Q zero into C P, ये वन एटी है, आर हमें क्वेश्चन में दे रखी है eighteen thousand upon Q zero six thousand into C P, C P हमें निकालना है। तो बेटे ये थ्री टाइम्स कट जाएगा, ये one eighty equal to three C P, तो सी पी इक्वल टू कितना आ गया बेटे वन एटी अपॉन थ्री यानी कि सिक्सटी। तो ये भी बेटा एक छोटा सा क्वेश्चन था। ये जो भी मैंने आपको बेटा दो तीन क्वेश्चंस कराए हैं, ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ लिए जाते हैं। ठीक है बेटे, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आगे होंगे। अब मैं कराना जा रहा हूँ एक नया कॉन्सेप्ट इसके अंदर, तब तक आप इसको नोट कर लीजिए। ठीक है बेटे, दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारी Android app, iOS app और web portal के लिंक गिवन है, जहां CA, BCom, MCom, BBA, MBA class 11th और 12th के कंप्लीट सिलेबस को कवर करते हुए हमारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। वहां जाकर के आप अपना मनपसंद कोर्स खरीद सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।